हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Fenceta plus suspension के बारे में। आज हम बात करेंगे कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसे कब एवं कैसे सेवन करनी चाहिए, इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन-कौन से savdhaniyon को Dhyan Mein Rakhna chahie, यह किस प्रकार से काम करता है और इसके Side Effect क्या हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, तो बने रहें हमारे इस चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को Subscrib ज़रूर कर दें ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार की और वीडियो लेकर आते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपनी के बारे में। तो इसे अल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड कंपनी ने बनाती है, जो बहुत ही अच्छी कंपनी है। और अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसमें कौन-कौन से कंटेंट मिले हुए हैं। तो इसमें आइबुप्रोफेन 100 एम जी और पैरासीटामोल एक सौ बासठ पॉइंट पाँच एम जी मिला हुआ है। और अब बात करते हैं इसके एम आर पी के बारे में। तो इसका एम आर पी छत्तीस रुपया है, जो साठ एम एल के क्वांटिटी में आता है और यह किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में कि बच्चों के किन-किन बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है। तो इसका मुख्य इस्तेमाल बुखार, सिर दर्द, जोड़ों में दर्द, मांसपेशियों के दर्द, दांत दर्द और कान दर्द इत्यादि की स्थिति में दर्द एवं बुखार दूर करने के लिए दिया जाता है। और अब बात करते हैं कि इसे कब एवं कैसे सेवन करनी चाहिए। तो इसे खाना खाने के साथ या खाली पेट भी लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे भोजन के बाद ही दिया जाए। और अब बात करते हैं इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन-कौन से savdhaniyon को Dhyan Mein Rakhna chahie. अगर आपके बच्चे को स्वास्थ्य संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या हुई हो तो आप अपने डॉक्टर को अवश्य बताएं और उन सभी दवाओं के बारे में भी बताएं जो आप पहले से दे रहे हैं। अपने बच्चे को Fenceta plus suspension उन दवाओं के साथ न दें जिसमें पैरासीटामोल मिला हुआ हो, क्योंकि इससे ओवरडोज हो सकती है। इस दवा का उपयोग अधिक मात्रा एवं अधिक दिनों तक न करें। अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज एवं अवधि तक लेना ज़रूरी होता है, क्योंकि आपके डॉक्टर बच्चे की स्थिति एवं बॉडी वेट के हिसाब से दवा का सही खुराक निर्धारित करते हैं। और अब बात करते हैं कि यह शरीर में किस प्रकार से काम करता है। तो Fenceta plus suspension में एनाल्जेसिक यानी कि दर्द निवारक और एंटीपायरेटिक गुण होते हैं, यानी कि शरीर के तापमान कम करने वाले गुण होते हैं। यह मस्तिष्क में दर्द और बुखार के संकेत देने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर और मार्ग को अवरुद्ध करके काम करता है। और अब बात करते हैं इसके Side Effect के बारे में। तो अगर इस दवा को सही तरीके एवं सही खुराक में लिया जाए तो इसके Side Effect बहुत ही कम देखे जाते हैं, जैसे अपच होना, मिचली आना, उल्टी होना इत्यादि इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।